So hello दोस्तों, हमने क्लास टेंथ के ECONOMICS के चैप्टर नंबर वन DEVELOPMENT को अभी लेटेस्ट ही कंप्लीट किया। आज जो हम बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं इसके कुछ MCQs questions की, सो that जिससे कि हमें पता लग जाए कि हमने कितना पढ़ा है और कितना हमें याद है। चैप्टर अच्छा है, अगर मैं टर्म वन के हिसाब से बात करूँ तो बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं एंड इवन NTSE के एग्जाम में भी इससे कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं जो आपको देखना है। अभी तो हम केवल थर्टी क्वेश्चन से डिस्कस करेंगे, आपको काफ़ी और क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना ज़रूरी होगा for exams. So without wasting time let's start. सबसे पहले बात करते हैं क्वेश्चन वन की। इसने बोला कि जो बीएमआई है वो किस बात को इंडिकेट करता है, बीएमआई किस चीज़ को इंडिकेट करता है? क्या ये बुक मैटर इंडेक्स है या बोर्डिंग मास इंडेक्स है या बॉडी मास इंडेक्स है या बेड मास इंडेक्स है? अरे भाई सिंपल सा क्वेश्चन, सिंपल सा answer, it is body mass index. Next question है the countries taken into consideration for HDI. कौन सी कितनी कंट्रीज इसमें हैं जिनको कंसिडरेशन के लिए लिया गया था एचडीआई पता करने के लिए, कितनी कंट्रीज को बेस बनाया गया था? क्या ये 167 थी, 177 थी, 185 थी और देवर 197? सो यहाँ पर राइट आंसर होगा 185। ये कुछ बारीक क्वेश्चन थे जो आपको चैप्टर के बीच में मिलेंगे, आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है कि एवरेज इनकम किसी कंट्री की अगर आपको काउंट करनी है तो what would be formula? Is it total population divide, divided by total income या total income multiply by total population? Next, total income divided by total population या फिर total income plus total population. तो पहले तो देख लो, एवरेज निकालने के लिए डिवाइड करेंगे ऑफ कोर्स, तो जो दो अननेसेसरी के ऑप्शन हैं उनको हटा दो और इनमें से एक ऑप्शन आएगा तो इनकम ज़्यादा होगी कि पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, तो ऑफ कोर्स इनकम पहले ज़्यादा होगी। तो यहाँ पे एवरेज इनकम निकालने का सबसे बेहतरीन जो फॉर्मूला है वो है बेटा जी total income divided by total population. तो राइट आंसर क्या आया यहाँ पे? राइट आंसर आया आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करें तो इसने कहा कि DEVELOPMENT means progress in term of. यहां पर इसने कहा कि डेवलपमेंट का मतलब अगर आप प्रोग्रेस करना निकालते हो तो किस बेस पे प्रोग्रेस, किस चीज में प्रोग्रेस, क्या ये पर कैपिटल में प्रोग्रेस होगा, क्या ये फूड में होगा, क्या लैंड में होगा या फिर इंडस्ट्रीज में। तो ऑफकोर्स जब हम कंपेरिजन कर रहे थे तो हमने बेस बनाया था दो नेशंस को, स्पेशली हमने नेशन के एस्पेक्ट में डेवलपमेंट के गोल्स को देखा था। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा that would be per capita income.
ठीक है, पर कैपिटा इनकम। नेक्स्ट आएगा यूएनडीपी किस चीज़ के, आप ये बात तो जानते होंगे कि यूएनडीपी जो है वो यूनाइटेड नेशंस का एक ऑर्गन है। तो यूएनडीपी का फुल फॉर्म पूछ रहा है, क्या ये यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है या यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम है या फिर United Nation development programme, same सही हो गए, union, okay, union nation development programme या फिर यूनियन नेशन डाइवर्जन प्रोग्राम है। ओके, सो इसमें से क्या है भाई, यूनियन तो नहीं था, तो यूनियन वाले तो दोनों ही ऑप्शन गलत हो गए। अब प्रोजेक्ट भी नहीं था, ये प्रोग्राम था, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है, बी। हालांकि ये चीज़ आपको डायरेक्टली याद होगी, इतना तो एक्सपेक्टेशंस अपन कर ही सकते हैं। चलिए आ जाइए नेक्स्ट फाइव क्वेश्चंस पे, देखते हैं और क्या कहते हैं ये। क्वेश्चन कहता है कि which of the following state has low infant mortality rate. कौन सा वो स्टेट है जिसके अंदर लो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट देखने को मिलती है? क्या वो बिहार है, केरला है, झारखंड है, क्या आसाम है? ये बात तो तुम जानते होंगे, लिटरेसी रेट जहाँ अच्छी है इन सब चीज़ों के बारे में वहाँ पे, अ, नॉलेज ज़्यादा अच्छी होगी, उनको पता होगा कि किस चीज़ को कैसे टैकल करना है। सो ऑफ कोर्स यहाँ पे सबसे अच्छी सिचुएशन अगर हम हेल्थ और, अ, एजुकेशन के हिसाब से देखें तो केरला की है, तो वैसे तो आपको पता होना चाहिए राइट आंसर यहाँ पर केरला ही होगा। So B would be right one. आ जाइए नेक्स्ट, अगर हम यहाँ पे कंट्रीज़ को कंपेयर करते हैं ECONOMICS के बेसिस पे, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट जो वर्ल्ड बैंक ने दी थी, तो उन्होंने किन चीज़ों को बेस बना करके दो कंट्रीज को कंपेयर किया। अच्छा ये समझो कि वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट जो कि वर्ल्ड बैंक ने इशू की थी, उसके हिसाब से दो कंट्रीज को अगर कंपेयर करना था तो व्हाट वाज द बेस, क्या वो हेल्थ था, क्या वो इनकम था, क्या टेक्नोलॉजी था या पॉपुलेशन था। तो तुम्हें पता है कि 2013 में जो रिपोर्ट उन्होंने दी थी और जो मैंने आपको लेक्चर के दौरान भी बताई थी, तो उसमें उन्होंने बेस बनाया था इनकम को। ठीक है, so income would be the right answer. Hopefully यहाँ तक जो अपन ने क्वेश्चन डिस्कस किए हैं आपके आंसर्स अभी तक सही जा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं कि what do you mean by net attendance ratio. Net attendance ratio क्या होता है, ठीक है, आ जाइए क्वेश्चन पे। तो फर्स्ट ऑप्शन है कि ये एक ऐसा नंबर बताता है जो सिक्स टू टेन एज ग्रुप के बच्चे होते हैं, कितने परसेंट बच्चे स्कूल ज्वाइन कर रहे हैं, कितने बच्चे, कितने परसेंट बच्चे हैं जो सेम एज ग्रुप के हैं और वो स्कूल कॉन्टिन्यूसली जा रहे हैं। क्या ये बात ठीक है? It implies that the total number of children of the age group 6 to 10 attending school as per percentage of total number of children in a same age group. ठीक है, कितने बच्चे हैं वो बताता है। नेक्स्ट ऑप्शन कहता है कि it implies the total number of children age group 6 to 10 not attending. अच्छा, नॉट अटेंडिंग, इसमें ऊपर वाले से सिर्फ ये डिफरेंस है कि ऊपर वाला पॉजिटिव सेंटेंस है या नेगेटिव है।
इसमें आ जाएगा कि ये उस एज ग्रुप के बच्चों के बारे में बात करता है जो 10 साल से 15 साल के बीच में होते हैं और वो स्कूल अटेंड कर रहे हैं, ठीक है। और नेक्स्ट है एज ग्रुप के बच्चे हैं, the total number of, uh, student, वहाँ पर सेम वही चीज़ 5 टू 10 कर दिया है यहाँ पे, 10 टू 15 कर दिया, 6 टू 10 एंड 6 टू 10। सेकेंड वाला नेगेटिव सेंटेंस है तो नेगेटिव सेंटेंस नहीं आएगा, अटेंडेंस रेशियो तो ऑफकोर्स पॉजिटिव ही होगा। अब इसमें से एक ऑप्शन सही है, ए, सी और डी, तो ऑफकोर्स इसमें सीधी सीधी, अ, सीधा सा अपने को कुछ ऑप्शन दिख रहा है, तो इसमें सीधा सा अपने को ऑप्शन दिख रहा है कि सिक्स टू टेन साल ईयर के जो एज ग्रुप है उसमें कितने ऐसे बच्चे हैं जो स्कूल अटेंड कर रहे हैं। तो ऑप्शन ए बिल्कुल सिंपल सा है, राइट आंसर ए होगा, ठीक है, कि 6 से 10 साल के बच्चे सेम एज ग्रुप के वो स्कूल कितना परसेंट है जो बच्चे स्कूल ज्वाइन कर रहे हैं, तो यहाँ राइट आंसर होगा आपका ए। नेक्स्ट पे आ जाते हैं कि the average expected length of life of a person at time of birth is known as, क्या इसको बर्थ डेट कहते हैं, क्या इसको इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट कहते हैं, इसको लाइफ एक्सपेक्टेंसीज कहते हैं या डेथ रेट कहते हैं। बच्चों वाला क्वेश्चन है, इसने कहा है कि कोई पर्सन बाय बर्थ ये एक्सपेक्टेशंस लग जाएँ कि कितना लंबा ये जिएगा, इसको क्या कहा जाता है, क्या ये बर्थ डेट कहलाती है, क्या इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट या फिर लाइफ एक्सपेक्टेंसीज या डेथ रेट। आँख बंद करके भी सोचते इसको तो भी आप बता देते कि ऑब्वियसली क्या है, life expectancy. Okay, so right answer would be C. So question 10 पे बात करते हैं भैया। इसने कहा the income of a country क्या कहलाती है, किसी देश की जो इनकम होती है उसे क्या कहा जाता है। ओके, सो क्या ये कैश रिसिप्ट है, किसी भी चीज को एक्सपोर्ट करने से जो हमें मिलता है क्या ये कैश रिसिप्ट है, या फिर ये income earned by residents of a country from outside the domestic territory, क्या ये आउटसाइड डोमेस्टिक टेरिटरी की बात कर रहा है, या फिर ये बात कर रहा है total value of goods and services produced, या फिर ये ऑप्शन होगा कि income from non resident of that country. तो यहाँ पर देखो, देखो इनमें से केवल एक ही ऑप्शन सही लग रहा है मुझे, ऑप्शन सी। देखो बी क्यों सही नहीं हो सकता ये समझो, ए तो नॉनसेंस था, बी सही क्यों नहीं हो सकता। इसने कहा income earned by the resident of the country, ये ठीक है मान ली बात, लेकिन from outside the domestic territory, लेकिन बाहर से कमाए तो भैया घर की भी तो होगी, डोमेस्टिक भी तो होगी, ये इसलिए गलत हो गया। और अगर डी की बात करते हैं तो इसने कहा कि नॉन रेजिडेंट, जो हमारे नॉन रेजिडेंट है कंट्री के, वो कमा रहे हैं, उसकी इनकम को इनकम कहते हैं नेशनल, ये तो ऑप्शन ही सही नहीं होगा, तो राइट आंसर यहाँ पर सी होगा। नेक्स्ट आ जाते हैं, यहाँ पर पूछ रहा है कि पीडीएस सिस्टम क्या होता है, पीडीएस क्या होता है, क्या ये पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन सिस्टम है या ये पब्लिक डेवलपमेंट सिस्टम है, या ये पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है या पीपल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है। तो क्या आंसर सही होगा, कमेंट बॉक्स में फटाफट से टाइप करो।
होपफुली आपने टाइप किया होगा सी। ठीक है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, राशन की शॉप्स होती है ना, उसी को कहा जाता है पीडीएस। आ जाइए इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट पर। ठीक है, अब देखिए भाई, इसने कहा infant mortality rate indicates death of children who die before the age of कितने साल, एक साल, दो साल, तीन साल के चार साल। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट किस एज के ग्रुप के बच्चों को इंडिकेट कर रही है कि वो उसको कंप्लीट करने से पहले ही मर जाते हैं? क्या ये एक साल है, दो साल है, तीन साल है कि चार साल है? तो आप जानते हैं ये होगा एक साल। तो राइट आंसर क्या है बेटा यहाँ पे? राइट आंसर होगा A. Okay, so next, in which currency the per capita income of country are calculated? कि भाई कौन सी करेंसी है जिसके अंदर पीडीएस, सॉरी, जिसके अंदर पर कैपिटा इनकम को कैलकुलेट किया जाता है? क्या ये येन है, क्या डॉलर है, क्या रुपी है या पाउंड है? मैंने आपको बताया था बेटा कि वर्ल्ड के अंदर जो दो यूनिवर्सल करेंसी है, एक तो है गोल्ड और एक है आपका डॉलर। तो हमारा जो वर्ल्ड बैंक है, हमारा तो नहीं है खैर, यूएन का जो ऑर्गन है वर्ल्ड बैंक, उसने क्या किया, उसने डॉलर को बेस बनाया और उसके बिहाफ पर ही ये डिसाइड किया कि पर कैपिटा इनकम कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, तो डॉलर था वो। ठीक है, आज ही नेक्स्ट इसने कहा कि what do you know by sustainable development, क्या आप क्या जानते हो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में? कि यूजिंग अवेलेबल रिसोर्सेज जुडिशियली, दूसरा using available resources judicially without compromising the need of future generation, तीसरा saving resources for future generation और saving resources for present generation. देखो भाई, अगर देखा जाए तो सारे ऑप्शन ही ठीक हैं इसमें, लेकिन सबसे बेहतरीन ऑप्शन जो है वो है ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि इसने बोला कि आपके पास जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उसको आप एक सिस्टमेटिक फॉर्म में यूज़ करो, एक इंटेलेक्चुअल मैनर में उसको यूज़ करो, साथ ही फ्यूचर जनरेशन को दिमाग में रखते हुए कि वो लोग भी इन सब चीज़ों को यूज़ कर पाएँ, कॉम्प्रोमाइज़ उन्हें ना करना पड़े, इस चीज़ को देखते हुए आप उसको यूज़ करो। तो राइट आंसर और सबसे बेस्ट आंसर इसमें कौन सा है? बी। ओके, होपफुली यहाँ तक आपके जो भी आंसर्स हैं वो सही जा रहे होंगे। Let's discuss about the next few more questions. Human Development Index compares country based on which the following level of people. इसने कहा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो होता है कंट्रीज मतलब कंपेयर करता है कंट्रीज को किन किन बेसिस पर। क्या ये पर कैपिटा इनकम देखता है, क्या ये हेल्थ देखता है, या एजुकेशन लेवल देखता है, या फिर ये जेंडर रेशो देखता है। जेंडर रेशो तो हमने कहीं पढ़ा ही नहीं, तो gender ratio would not be right answer. लेकिन हाँ, हेल्थ देखता है, एजुकेशन देखता है और पर कैपिटा इनकम भी देखता है। तो पहला, दूसरा, तीसरा ऑप्शन जो भी होगा वो राइट आंसर होगा। ऑल ऑफ द अबव नहीं हो सकता। राइट आंसर मुझे दिख रहा है यहाँ पे सी।
ओके, तो C would be right answer. Next है the main characteristics of Indian economy. हमारे इंडियन इकोनॉमी का मेन जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो क्या है, मेन पूछ रहा है ये। तो क्या ये लो पर कैपिटा इनकम है, क्या ये लैक ऑफ कैपिटल है, ओवर पॉपुलेशन है और ऑल ऑफ दीज। अच्छा भाई सुनो, इसने मेन पूछा तो इकोनॉमी के बारे में पूछ रहा है, तो ऑब्वियसली इनमें से सबसे पहले तो वो चीज़ हमें फाइंड करनी है जो इकोनॉमी से रिलेटेड है। पॉपुलेशन इकोनॉमी से रिलेटेड नहीं आएगी, ऑल ऑफ दीज भी नहीं आ सकते, लैक ऑफ कैपिटल भी इसमें नहीं आएगी क्योंकि कैपिटल की कोई कमी नहीं है। लेकिन हाँ, हमारे यहाँ पर पर कैपिटा इनकम जो है वो कंपेरेटिवली दूसरी कंट्रीज से कम है, तो राइट आंसर यहाँ पर ए होगा। ठीक है, नेक्स्ट इसने पूछा कि which type of economy, India की कैसी इकोनॉमी है, क्या ये मिक्स इकोनॉमी है कि कैपिटलिस्ट है, सोशलिस्ट है कि नन ऑफ दीज। तो आप जानते हो कि हमारे यहाँ पर कैपिटलिस्ट एंड सोशलिस्ट आइडियोलॉजी वाले दोनों ही काइंड ऑफ पीपल एग्जिस्ट करते हैं, और यहाँ पर जो आइडियोलॉजी और जो इकोनॉमी हम यूज़ करते हैं वो है मिक्स काइंड ऑफ। ओके, हमारे यहाँ पे मिक्स काइंड ऑफ इकोनॉमी है, मिक्स इकोनॉमी है। ठीक है, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी जो है वो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी जो है वो यूएस की आइडियोलॉजी है और सोशलिस्ट जो है वो यूएसएसआर की। हमारे यहाँ पर मिक्स है, हम कैपिटलिज्म और सोशलिज्म दोनों को ही बेस मानते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं कि ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्शन जिसको जीडीपी कहते हैं, ये क्या है, ये टोटल वैल्यू किसकी है, क्या ये फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की है या फिर ये ऑल गुड्स एंड सर्विसेज की है या इंटरमीडिएट गुड्स एंड सर्विसेज की है या all intermediate and final goods and services की है। देखो इंटरमीडिएट गुड्स का तो कोई लिंक ही नहीं है, तो ये दोनों ऑप्शन तो गलत हो गए। और फाइनल वैल्यू हमेशा जीडीपी फाइनल वैल्यू को बताती है, तो राइट आंसर यहाँ पर होगा ए, इस पे टाइम खराब नहीं करना। अच्छा, जीडीपी और नेशनल इनकम में क्या डिफरेंस है कि जब जीडीपी के अंदर आप अब्रॉड से आने वाली इनकम को भी ऐड कर दोगे तो वो नेशनल इनकम बन जाएगी। बाकी तो हम कंपेयर करते हैं नेशंस को on the behalf of GDP, ये याद रखें आप, ठीक है। चलो भाई कुछ और क्वेश्चंस देख लेते हैं। इसने कहा which of the following neighbouring country has the better performance in the term of human development index. आप जानते हो कि अगर हम बात करें, कंपेयर करें हमारे इन नेबरिंग कंट्रीज से, तो नेपाल हमसे आगे नहीं है, बांग्लादेश आगे नहीं है और पाकिस्तान भी आगे नहीं है, श्रीलंका हमसे आगे है। ठीक है, अगर बात करते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के टेबल की तो श्रीलंका हमसे आगे है रैंक वाइज। Got it. चलिए 2018 की रैंक के हिसाब से श्रीलंका हमसे आगे है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बात करते हैं। इसने बोला Suitable measure to compare economic development of two countries. Suitable economic development, किन्हीं दो कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए सबसे सूटेबल कंपैरिजन क्या हो सकता है? ओके, क्या ये जीडीपी हो सकता है, या ये जीएनपी हो सकता है, या इंडिविजुअल इनकम हो सकता है, या मनी हॉर्डेड इन लॉकर्स हो सकता है? सो, आपको यहाँ पे ऑब्वियसली जीडीपी सबसे बेस्ट वे है। अभी मैंने ऊपर वाले क्वेश्चन में भी डिस्कस किया था कि GDP would be the best way to compare two countries, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर सही हमारे हिसाब से क्या होना चाहिए? हमारे हिसाब से होना चाहिए A. Next, which of the following can not be found as capital? इनमें से कौन सी वो चीज़ है जिसको एज ए कैपिटल आप कंसीडर नहीं कर सकते? क्या जो पैसा आपके पास में फिक्स डिपॉजिट्स में है, या आपने शेयर्स की फॉर्म में खरीद रखा है, या फिर ग्रेन स्टोर्ड फॉर सीड्स, आपने कुछ ग्रेन्स है एज अ सीड उसको स्टोर कर रखा है, क्या वो आपकी कैपिटल होगा, या फिर पैसा आपने लॉकर्स में भर रखा है? तो ऑफकोर्स ये तो इन्वेस्टमेंट है, ये कैपिटल नहीं है, it is investment. Okay, so इसको याद रखें। राइट आंसर यहाँ पर क्या है बेटा? राइट आंसर यहाँ पर होगा सी, क्योंकि वो मैच ही नहीं कर रहा है इसे, कैन नॉट बोला ना इसने, तो वो मैच ही नहीं कर रहा है, तो राइट आंसर होगा बेटा यहाँ पे सी। ओके, चलिए नेक्स्ट कुछ क्वेश्चंस की और बात कर लेते हैं। Which is the most appropriate price understand real national income? देखिए, अगर आपको रियल नेशनल इनकम के बारे में पता करना है तो आप ये बताइए सबसे बेस्ट अप्रोप्रिएट वे कौन सा होगा, कौन सी प्राइस को आप बेस बना सकते हैं। क्या आप national income of a country at marked price, किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर मार्क जो प्राइस है उसको बेस बनाओगे, या होलसेल को, या कंस्टेंट प्राइस को, या फिर फैक्टर प्राइस को? अब भाई इन सब के बारे में तुम्हें पता होना चाहिए, एक एक करके पहले इनके बारे में बात कर लेते हैं। देखो इसको ऐसे समझो, पहला वाला तो कह रहा है कि किसी भी प्रोडक्ट पे कोई चीज़ मार्क कर दी आपने, उसको आप बेस बनाओगे नेशनल इनकम के लिए, कि होलसेल प्राइस को बनाओगे, या फिर किसी चीज़ का कांस्टेंट जो प्राइस बना हुआ आ रहा है उसको बनाओगे, या फिर फैक्टर प्राइस। फैक्टर प्राइस क्या होता है? कॉस्टिंग होती है, कॉस्टिंग। अब कॉस्टिंग क्या होती है? लागत, ठीक है। अलग-अलग फैक्टर्स होते हैं, अलग-अलग फैक्टर्स का मतलब जैसे समझो, अ, इसको आप ऐसे समझना, किसी प्रोडक्ट को बनाने के लिए अलग-अलग चीज़ों पे अलग-अलग वैल्यू खर्च होती है, अलग-अलग मतलब अमाउंट खर्च होता है, जैसे लेबर हो गया, रॉ मटेरियल हो गया, और भी कई सारी चीज़ें। तो जिस एक फैक्टर के ऊपर जितना कॉस्टिंग हमारा आया उसको बेस बनाओगे। तो इन सब में से सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो एक एक्यूरेसी में आपको ये बता सकता है कि कितनी कॉस्टिंग में क्या उसका वैल्यू बन रहा है। हम फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की बात करते हैं ना, तो फाइनल तो हमें तभी पता चलेगा ना जब सारे फैक्टर्स को हम एड ऑन कर लेंगे। तो यहाँ पे factor price would be the right answer. Okay, so D would be right.
ऊपर वाले में कांस्टेंट प्राइस नहीं आ सकता, होलसेल नहीं आ सकता। हाँ, एक चीज और याद रखना, कई सारे बेसिस हैं जब आप कंट्री के अंदर होलसेल प्राइस को भी बेस बनाते हैं, लेकिन यहाँ पर नहीं, क्योंकि दो आ, आपने यहाँ पर कहा है कि which is the most appropriate, most appropriate के अंदर तो आपको फैक्टर प्राइस पे जाना पड़ेगा, बाकी कई जगह पे होलसेल प्राइस को भी आप बेस बनाते हो, ठीक है, क्योंकि रिटेल में तो आप बता ही नहीं सकते हो ना कौन कितने में क्या बेचेगा, तो फाइनल वैल्यू तो होगी नहीं, या तो वो होलसेल होता है या फिर फैक्टर प्राइस होता है। ये शॉर्ट में मैं कहूँ कॉस्ट हो सकता है। Got it, that can be consider as cost. Okay, next पे आ जाइए कि national income of any country is divided by its total population. अगर national income of any country is divided by its total population तो हमें क्या मिलेगा? क्या हमें पर्सनल इनकम मिलेगी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन मिलेगा, या प्राइवेट इनकम मिलेगी, या फिर पर कैपिटा इनकम मिलेगी? तो समझो इसने क्या कहा है। अगर आपने नेशनल इनकम को या टोटल इनकम को आपने डिवाइड कर दिया टोटल पॉपुलेशन से तो क्या मिलेगा? भगवान की कृपा से जीडीपी मिलेगा भाई, पर कैपिटा इनकम नहीं, सॉरी, हाँ per capita income, average income जिसको अपन कहते हैं। तो total income divided by total population, तो क्या मिलता है? तो हमें मिलता है एवरेज इनकम या पर कैपिटा इनकम। तो right answer D. Next question पे आ जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहता है कि नीचे दिए गई टू लिस्ट को आपस में आपको क्या करना है, मैच करके बताना है कि कौन सा आंसर सही है। कॉलम ए कॉलम बी, इनमें से मैं हमेशा आपको कहता हूं, पहले भी बता रखा है, जिस चीज के लिए आप अश्योर हो, जिस पॉइंट के लिए आप अश्योर हो, उसको पहले मैच कर लो, नीचे से गलत आंसर्स को हटा दो पहले। यूएनडीपी, यहां मुझे दिख रहा है यूएनडीपी के बारे में अभी हमने पढ़ा है ऊपर वाले क्वेश्चंस में, तो ये बात तुम जानते हो कि यूएनडीपी ह्यूमन DEVELOPMENT इंडेक्स को बताता है। तो यहां पर ये तो क्लियर हो गया कि थर्ड वाला मैच किससे होगा, ए से, ये तो क्लियर हो गई चीज। अब ऑप्शन फाइंड करो कि थर्ड ए से कहां कहां पर मैच कर रहा है, थर्ड ए से कहां कहां पर मैच कर रहा है, थर्ड ए से मैच कर रहा है इसमें और इसमें, मतलब ऑप्शन बी और डी में से एक आंसर सही होगा। अच्छा, अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब इनमें से कौन सा होगा, तो और फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या करती है, इकोनॉमिकल सर्वे करती है, वर्ल्ड DEVELOPMENT इंडिकेटर्स हैं, ये तो होगा ही नहीं, वर्ल्ड DEVELOPMENT इंडिकेटर बिल्कुल नहीं होगा, और ऊपर वाला हो सकता है handbook of static of Indian economy, क्या ये होगा? नहीं। पहला वाला होगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डेटाज को कलेक्ट करती है और फिर उसको एक तरीके से सर्वे करती है इसके लिए। वर्ल्ड बैंक क्या करेगा? अच्छा, यहां पर वर्ल्ड बैंक का क्या सीन रहेगा, इसने क्वेश्चन कहा है, तो वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट्स देगा, इकोनॉमिकल इंडिकेटर्स देगा, बस इतने में तो आंसर आ जाएगा हमारा। देख लीजिए, मैच कर लीजिए, सेकंड वाला सी से मैच होना चाहिए, सेकंड वाला सी से मैच हो रहा है डी में, और फर्स्ट वाला मैच होना चाहिए बी से, तो फर्स्ट वाला मैच हो रहा है बी से, ठीक है, तो राइट आंसर हो गया डी।
बहुत ही सिंपल था। नेक्स्ट पे आ जाइए कि human development report is published by, human development report किसके थ्रू पब्लिश होती है? अभी अभी बताया, option A would be right, UNDP के थ्रू, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कंपेयर करता है कंट्रीज को on basis of which of the following level of the people. इनमें से किन, अ, किस लेवल आप ये बोल सकते हो कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कंपेयर करेगा कंट्रीज को ऑन द बेसिस ऑफ कि लोगों का लेवल क्या है। अब किसके बेसिस पर? एजुकेशन, पॉल्यूशन और हेल्थ स्टेटस, इनमें से कौन सा? अच्छा और भी है, इनकी बिल्डिंग, इनकी पर कैपिटा इनकम, इनमें से कौन सा होगा? अब देखो भैया, बिल्डिंग तो कोई नॉनसेंस ही चीज़ होगी ना, बिल्डिंग तो राइट आंसर हो ही नहीं सकता, तो फोर्थ तो बिल्कुल नहीं होगा। और क्या हो सकता है? पॉल्यूशन लेवल होगा नेगेटिव, ये भी नहीं होगा। ये क्वेश्चन तो ऊपर भी देखा था हमने कि education, health and per capita income would be the base, तो यहां पर राइट आंसर मुझे दिख रहा है बी, तो ये है हमारा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाइए, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है per capita income refers to which of the following. Per capita income की इनमें से कौन सी हो सकती है? क्या ये होल इनकम होती है या एवरेज इनकम होती है या नेशनल इनकम होती है कि नेट इनकम होती है? पर कैपिटा इनकम को एवरेज इनकम भी कहते हैं, दूसरा नाम होता है इसका, तो राइट आंसर बी होगा। Next question, which of the following is the criteria of measurement of economical development. इनमें से कौन सा क्राइटेरिया है इकोनॉमिकल डेवलपमेंट को मेजर करने का? क्या नेशनल इनकम है, क्या इकोनॉमिकल वेलफेयर है, या सोशल वेलफेयर है, या ऑल ऑफ द अबव? अब इसने क्या बोला है, which of the following criteria to measure economical development. तो economical development obviously national income right answer होगा, बाकी सबसे मतलब नहीं है। इकोनॉमिकल वेलफेयर ये तो लॉजिक ही नहीं हुआ, तो इसमें से याद रखें। नेक्स्ट है कि what is India rank according to 2016 human development index. India की ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सी रैंक है? तो यहां पर ऑप्शन में आ रहा है आपके पास में, हमने 2018 पढ़ा था ना, हमने 2018 के हिसाब से देखा था यहाँ पर, लेकिन 2016 के हिसाब से बोल रहा है तो शायद आपको ये चीज़, अ, नहीं आएगी, कोई बात नहीं। इसमें से क्या ये 129 था, 130 था, 131 था, 130 था, ये दो ऑप्शन आ गए, तो ये तो सरासर गलत है, आंसर इसमें सी होगा। ओके, फिर नेक्स्ट है development means economic growth with, कि डेवलपमेंट का मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ में क्या क्या? Price stability, social change, inflation, deflation. Price stability हो ही नहीं सकता कभी, सोशल चेंज होना चाहिए, इकोनॉमिक ग्रोथ तभी काउंट की जाएगी, मेजर की जाएगी। इन्फ्लेशन नहीं हो सकता, डिफ्लेशन नहीं हो सकता, महंगाई और महंगाई के कम होना नो, तो राइट आंसर होगा बी। ओके, सो इस तरह से हमने कुछ 30 क्वेश्चंस देखे, होपफुली आपको ये 30 के 30 क्वेश्चन जब आपने किए होंगे तो राइट आंसर आपके पास आए होंगे। अगर कहीं क्वेरी है तो आपको बताना है, क्वेश्चन है तो पूछने हैं। नेक्स्ट बताइएगा कौन सा चैप्टर पढ़ना है, कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, टेलीग्राम पे बता दीजिएगा, पर्सनल मैसेज करके भी। सो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ में, एक नए लेक्चर के साथ में, और डिस्कस करेंगे एक नए टॉपिक को। Thank you so much for joining the class.